Hello friends, I am Aditya Jain, CACS, CMA, CFA का faculty. ICAI ने एक circular recently out किया है, जिसमें कुछ topics उन्होंने include और exclude किये हैं. कुछ topics मैं 2020 के लिए applicable हैं, कुछ topics November 2019 exam के लिए applicable हैं. तो यह जो मैं बात कह रहा हूं, वो मैं चार subject के लिए उपर यह बाते कह रहा हूं. C.A. Institute के, C.A. Inter-FM in Economics for Finance, C.A. Final SFM, C.A. Final Elective Paper, Financial Services and Capital Market and C.A. Final Risk Management. तो कुछ बच्चे जो already class ले चुके हैं, उनके लिए मुझे कुछ बाते बतानी हैं. जो already class ले रहे हैं, उनके लिए मुझे कुछ बाते बतानी हैं. और जो already current face-to-face batch में class ले रहे हैं, उनके लिए मुझे कुछ बाते बतानी हैं. तो क्योंकि students different way में इन सब बातों को समझ तो इस वीडियो में पूरी बात बताना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तो मैं आपको एक ग्रुप जोईन करवा रहा हूं, उसमें पूरा टॉपिक में एक साथ आपको दे दूँगा, क्या करना है और क्या नहीं करना है, तो friends, I hope कि जो इतने सारी messages मेरे पास आ रहे थे, तो म रहे हैं या करेंगे, 100% हमारा cover होगा और आप 100% secure करने का सोच सकते हैं, इस चीज का आप परोसा रखें, इस चीज पे आप विस्वास रखें, Thank you friends, आप ग्रुप का description link में, description box में दे दूँगा, आप उसे join करें, और उसमें जो notification आता है, आप उस हिसाब से देखें, आपक के student है, तो अलग notification होगा, और आप आने वाले student है, तो आपके लिए अलग notification होगा, आप inter-fm-eco के students हैं, तो अलग notification होगा, final sfm या final elective paper के students हैं, तो अलग-अलग notification होगा, तो friends, मैंने बहुत अच्छे से bifurcate कर दिया है, I hope, चीज ये बिल्कुल clear हो जाएगी, और panic बिल्क बिल्कुल बिल्कीजे, thank you so much.